Bihar में व्यवस्था की पोल खोलती खबरें समय समय पर सामने आती रहती हैं, फिर भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी सरकार को सुशासन की सरकार कहते हैं। ऐसे में उनके इस सुशासन का सच आज हम आपको दिखाते हैं जो आपकी आंखें खोल देगा। बिहार में शिक्षा व्यवस्था की बदहाली किसी से छिपी हुई नहीं है। साल दर साल टॉपर घोटाले सामने आते रहते हैं, पर बिहार में शिक्षा व्यवस्था किस हद तक खोखली हो चुकी है, इसकी तहकीकात करती हुई रिपोर्ट आज हम आपको दिखाते हैं।
Bihar के स्कूलों पर सनसनीखेज खुलासा, कैमरे में कैद हुआ आंखें खोल देने वाला सच। अपने टीचर की करतूत देखकर नीतीश को नींद नहीं आएगी। जितना नोट दोगे उतना नंबर पाओगे। हम आपको सीधा लेकर चलते हैं घूस की प्रयोगशाला में। जैसे जैसे कैमरा घूमेगा, यकीन मानिए आपके होश फाख्ता हो जाएंगे। टीचर के ऊपर से आपका भरोसा बिखरने लगेगा। बस गौर से देखते रहिए कैसे सुशासन में सरेआम शिक्षा व्यवस्था की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, कैसे परीक्षा में नंबरों की बोली लगाई जाती है, कैसे पैसे लेकर स्कूल में टॉपर बनाने का खेल चल रहा है।
200 के दी
ये कीमत है प्रैक्टिकल की परीक्षा में पास होने की। 100 और 200 रुपए में कितना नंबर देते हैं ये मास्टर साहब, हम आपको बताएंगे आगे। लेकिन पहले जरा देखिए कि लड़कियां कैसे अटेंडेंस शीट पर दस्तखत करती हैं, फिर पैसों का लेन देन होता है, उसके बाद कॉपियां ली जाती हैं। अचानक चौकन्ने मास्टर साहब की नजर कैमरे पर पड़ती है। कैमरा देखते ही वो तिलमिला उठते हैं।
वो आए हैं, चलिए बाहर चलिए, आप लोग खींच लिए फोटो ना।
हाँ सर, सर हम बात बोल रहे हैं कि आप कॉपी ले रहे हैं फिर भी पैसा ले रहे हैं,
पैसा नहीं लिया जा रहा है यहाँ, बच्चे लोग ना बोल रहे हैं।
बच्चे लोग बोल रहे हैं।
चलिए आप बाहर चलिए, बाहर चलिए, बाहर। एक वो आया सब परेशान किया, फिर आप आ गए यहाँ।
सर
आप लेने दीजिएगा प्रैक्टिकल की नहीं लेने दीजिएगा?
आप जमा कीजिए कॉपी, हम यहाँ पे हैं।
सुनिए, आप बाहर निकलिए, बाहर निकलिए। आप आ जाते हैं बार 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 बार। अफसर है, हाँ तब फिर
अफसर नहीं है सर, लेकिन आप अफसर हैं तो पैसा थोड़ी लेंगे आपको सरकार पैसा।
अफसर नहीं है हम सरकारी आदेश का पालन करते हैं।
सुनिए सर,
हम यहाँ प्रैक्टिकल ले रहे हैं, आप डिस्टर्ब कर रहे हैं, आप जाइए बाहर।
आप पैसा क्यों ले रहे हैं सर?
कहाँ पैसा ले रहे हैं?
पूछिए बच्चे लोग से पूछ।
कोई नहीं पैसा दे रहा है।
कितने ढीठ हैं ये मास्टर साहब, जरा अंदाजा लगाइए। कैमरों में कैद है इनकी काली करतूत के सबूत, लेकिन मानने को तैयार नहीं।
अब ये मत पूछिएगा कि ये तस्वीर कहां की है, ये मास्टर कौन है, क्योंकि मधेपुरा, खगड़िया, समस्तीपुर, शिवहर, सुपौल, सहरसा, किसी भी जिले का नाम ले लीजिए, कमोबेश हर स्कूल में 10वीं की परीक्षा में प्रैक्टिकल के दौरान ऐसी ही शर्मनाक सौदेबाजी देखेंगे आप। कलंक कथा का दूसरा अध्याय लिखने वाले मास्टर साहब से मिलिए जरा। बीच मैदान में कुर्सी टेबल लगाकर वसूली सेंटर खोल रखा है टीचर ने। कॉपी जमा करने से पहले पैसा वसूला जाता है। हर किसी की नजर है इन पर, लेकिन बेफिक्र हैं। अब जरा इस टोपी वाले मास्टर साहब से मिलिए। ये तो मानो घूसखोरी की आवरण कथा ही लिख रहे हों। पैसा जमा करने के लिए एक असिस्टेंट को बिठा रखा है अपने बगल में, जो एक झोले में नोट जमा करते जा रहा है। इन तस्वीरों को जरूर देखें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, जरूर देखें इसे Bihar के शिक्षा मंत्री, देखें इसे शिक्षा विभाग के बड़े बड़े अफसरान। एक एक कर देखिए कैसे ये टीचर ध्वस्त कर रहे हैं आपके दावे को। आप जानते हैं कि घूस का रेट भी तय कर रखा है इन बेशर्म शिक्षकों ने। जिस बच्चे की जेब से जितना नोट निकला उसकी कॉपी पर उतने ज्यादा नंबर दर्ज किए जाते हैं। एग्जाम सेंटर पर टीचरों का ये खुला ऐलान है।
पैसा लिया गया ऐसे ही प्रैक्टिकल के लिए जो 200 रुपया दे, प्रैक्टिकल के लिए जो 200 रुपया दे रहा है उसको 2 टिक लग रहा है, जिसे 400 रुपया दिया जाएगा। जो 100 रुपया दे रहा है उसे एक टिक लग रहा है, जिसे 35+ नंबर दिया जाएगा। जो नहीं दे रहा है उसको अपने मन से नंबर दिया जाएगा।
ये कौन कहा है?
किसने बोला है?
यहाँ के सर लोग बोल रहे थे।
सर का नाम बताइए।
सर का नाम।
अब भला सर का नाम कैसे पता होगा? बेचारे बच्चों ने पहली बार देखा है इस महाघूसखोर सर को। दरअसल पिछले साल इंटर की परीक्षा में Bihar की शिक्षा व्यवस्था की पोल खुल गई थी। म्यूजिक के प्रैक्टिकल में घूस देकर वो गणेश आर्ट में टॉप कर गया जिसे बेसिक जानकारी तक नहीं थी। चौतरफा थूथू होने के बाद नीतीश सरकार ने बड़ा फेरबदल किया। जो प्रैक्टिकल होम सेंटर में होता था उसे दूसरे स्कूल में ट्रांसफर कर दिया गया। उसके बावजूद जो तस्वीरें सामने आई हैं वो निर्लज्जता की पराकाष्ठा हैं। मासूमों के हाथों शिक्षक सरेआम अपना ईमान बेच रहे हैं। स्कूल में रंगे हाथ टीचर पकड़े जा रहे हैं, घूस में दिए गए नोट मिल रहे हैं। शिक्षा व्यवस्था का चीरहरण करने वाले टीचरों पर कार्रवाई की बात की जा रही है। अब बताइए कि कहां कहां करेंगे कार्रवाई? विद्या के मंदिर में छिपे किस किस घूसखोर को नापेंगे? क्योंकि ये स्थिति कमोबेश हर एग्जाम सेंटर की है। लेकिन सवाल नीतीश कुमार से पूछे जा रहे हैं कि ऐसे ऐसे टीचर रहेंगे तो Bihar के education सिस्टम का गोबर गणेश नहीं होगा तो क्या होगा? क्या ऐसे टीचरों के भरोसे ही नीतीश कुमार Bihar की व्यवस्था बदलने के ख्वाब देख रहे हैं? क्या लगातार 2 बार टॉपर स्कैम होने के बाद यही एक्शन लिया है नीतीश कुमार ने?
जवाब देना होगा, क्योंकि चंद टीचर और सरकार की लापरवाही ने मजाक बनाकर रख दिया है Bihar के पूरे education सिस्टम को। पूरी दुनिया में बदनामी का कलंक लग रहा है Bihar पर। इसलिए पहचान लीजिए मुख्यमंत्री जी, शिक्षा व्यवस्था का चीथड़ा उड़ाने वाले इन शिक्षकों को। Bureau report, Zee Media.